आखे जैन दोस्तों जैमाकल स्वागत आपका पलवानी वर्सेस बड़े बिलिंग चैनल पर दोस्तों शृतियपणम के अगले अग्यास में आपका स्वागत हैं और आज आप और दोस्तों इस अभ्यास में आज मैं आपको बताऊंगा कपलभाती भैटक का एक और रूप जि इनको मदोमे की याने डियाबेटीस की शिकायट है एकदम तेजी से से क्योर रते जैंगी जो युवा है से वह कट सकते जो वृत मेरे बड़े लोगा है वह भी इसको धिरे-दिरे से अपना सकते जो मेरी माता भेने हैं वह भी इसे छोटे से गदे से कर सकते दोस्तों इस में आपकी जंगाओं के साथ साथ आपकी कमर और आपकी आरगन जैसे कि आपका लिवर हो गया और चूंटी आंथ बड़ी आंथ चली रिदे से संबंदित रोगों से आपको निवारण 110% मिलेंगा और इसके साथी साथ आपके चेहरे पे एक ते जाएंगा एक दिव्य ते जाएंगा जो आपको जरूरत बहुत कम पड़ेंगी और टीनेजर से उनको एक कई सारे शिकायता रहती कि उनके चेहरे पे पिंपल्स आ जाते हैं कील मुहां से आ जाते हैं इससे वह भी कम हैंगे और साथी साथ आपका शरीर एक दम सुडल बनेंगा और बहुत ताखत वर बनेंगा यह शुरू करते हैं अचका अभ्यास दोस्तों यह ज्यादा कटिन नहीं है कि अब्यास है लेकिन शुरूआज मैं मैं आपको एक-ब्यम आसान तरीका का अब्यास बताऊंगा जिसके अंदर आपके सुब्धुमाना है मीचे से जैसे की देखिए हो गया जुमा के कि अब्यास को आप नीचे की तरफ ले जारें जब नेचे से ले आरें तो आपको स्वांस खीषना है और जब आप बैठक लगा रहे है तब आपको स्वांस बाहर ठेकना है जैसे अपन खबल वादी में भेखते हैं तर फिर से देखें दोस्तों जिनको खाना जल्दी से हजम नहीं होता और आपके शिकायत रहती है दोस्तों इस अभ्यास से ज्यादा तर आपका डाइजेशन सिस्टम मजबूत हैंगा आपका मज़र्ड डेवलेपमेंट तो होई गई होंगा शाथी साथ आपका जाएंगा कि आप कि आने कि कुछ भी खाएंगे आपको बहुत जल्दी से हजम हो जाएंगा बैजेश हो जाएंगा और यह अभ्यास जो एकदम जादा दुबले पतले हैं हमारे आखड़े में भी जो कैमेरा मेरा भी फोन पकड़ा हुए उन्हों भी थोड़ा समसकते आप जाएंगा मतलब जो एकदम दुबले पतले हैं उनके लिए भी अभ्यास ब्रह्मा से करेंगा उनकी मज़र डेवलेप्मेंट और उनका आर्गन डेवलेप्मेंट बहुत जल्दी से होते रहेंगा तो स्पेशली जो युवा है उसको भारी वेट से कर सकते याने भारी गद की बरूं दॉस्तों कि ऐसा कौन सा रोग नहीं है जो अपने वेदों में जो लिखावा है प्राणायम योगा शत्रिया प्राणायम इससे आपको 100% रिजल्ट शत्रिया प्राणायम में तो आपको बहुत जल्दी रिजल्ट मिलेंगा बस 15-20 जिन याने 3-4 हफते में आपक में मैं तो कि मैसुस करेंगे इसका अफ़र मात रह ईएगी सद्रीन में आने 3 हफते में कई सारे ऐसे रोगी है अमर पास जिनको डाबेटी्टी का प्रप्राब्लम था बिना कोई दावाई के लो ठीक होते जा रहे तो और एन बाद दोस्तों जो मेरे को कॉल सरे देश भर स जो मेरे भाया जो मेरी बहना मेरे को कॉल करके इंक्रेश कर रहे उनका मैं तहे दिल से धन्यावाद देता हूं वीडियो अगर आपको अच्छी लेगी दोस्तो तो प्रीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब बहुत जल्दी मिलिके अगले वीडियो में तब तक के लिए जै हि